हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल वी एस ज्ञान में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको जिस विषय में जानकारी देने वाला हूं या फिर जो सिखाने वाला हूं वो आपको वीडियो का थंबनेल देख के पता चल गया होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप उस विषय में कंप्लीट जानकारी लेना चाहते हैं या फिर सीखना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर आए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सरकारी योजना से जुड़ी जानकारी मैं अपने यूट्यूब चैनल पर लेके आता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स, अब मैं वीडियो को शुरू करता हूँ।
इस योजना में आवेदन करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर टाइप करना है PMMVY और सर्च करना है। पहला लिंक आएगा PMMVY, तो इसी लिंक के ऊपर क्लिक करना है। इस प्रकार से आपके सामने गवर्नमेंट का पोर्टल ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से अप्लाई करने के लिए एक ऑप्शन दिया हुआ है सिटीजन लॉगिन, तो इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों इस प्रकार से आपके सामने नेक्स्ट पेज आएगा, तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है। जिसके बाद बाकी का डिटेल डालने का ऑप्शन आ जाएगा, जिसमें सबसे पहले फुल नेम आपको यहाँ पर एंटर करना है। यहाँ पर आपको स्टेट को सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपका एरिया कौन सा है, रूरल या फिर अर्बन, वो आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको अपना ब्लॉक सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, जो भी आपका ब्लॉक है, विलेज को यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। अब रिलेशनशिप आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, जिसका आप अप्लाई कर रहे हैं उसके साथ क्या रिलेशनशिप है। अगर आप खुद का ही अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर सेल्फ का ऑप्शन दिया हुआ है, तो सेल्फ को आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। जिसके बाद दोस्तों क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। आपका यहाँ पर अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अब आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है। जिसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, तो ओटीपी दोस्तों यहाँ पर आपको टाइप कर देना है और जो कैप्चा कोड दिया है उसे आपको यहाँ पर टाइप करना है। वैलिडेट के ऊपर क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर लॉगिन हो जाएंगे। आप देख सकते हैं डैशबोर्ड ओपन हो गया है। अब यहाँ पर अप्लाई करने के लिए ऑप्शन दिया हुआ है डाटा एंट्री का, इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन आएगा तो इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने फॉर्म ओपन हो जाता है, ठीक है। अब इस फॉर्म को भरने के लिए यहाँ पर आपको बताना है जो बेनिफिशरी है कहीं वो सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट का एम्प्लॉय तो नहीं है, है तो यस करेंगे, नहीं तो आप इसे जो है नो पर रहने देंगे, ठीक है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है आप फर्स्ट चाइल्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फिर सेकेंड गर्ल चाइल्ड के लिए। तो ये योजना के बारे में सबसे पहले मैं आपको पूरा समझा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप पूरा चार्ट देख सकते हैं। इस योजना का जो नाम है वो है Pradhanmantri matru vandana yojana, आप यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है। अब इस योजना के अंतर्गत ग्यारह हज़ार रुपये महिला को मिलते हैं, जिसमें पहली बार माँ बनने वाली गर्भवती महिला को मिलेंगे पाँच हज़ार रुपये, ठीक है। जो फर्स्ट टाइम माँ बनेंगी उनको पाँच हज़ार रुपये यहाँ पर जो है दिया जाएगा गवर्नमेंट की तरफ से।
उसके बाद दोस्तों जो है बाकी छः हज़ार रुपये दूसरी कन्या शिशु के लिए मिलेंगे छः हज़ार रुपये, ठीक है। टोटल ग्यारह हज़ार रुपये का जो है यहाँ से गवर्नमेंट की तरफ से आपको लाभ दिया जाता है, जो कि एक बार पाँच हज़ार रुपये और एक बार छः हज़ार रुपये की किस्त में मिलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो नीचे पूरा का पूरा आपको अच्छे से बताया गया है कब कब आपको कितने रुपए मिलेंगे, वो सब कुछ यहाँ पर जो है अच्छे से समझाया गया है। यहीं पर दोस्तों आप देखेंगे जो छः हज़ार रुपये वाला किस्त है ये आपको एक बार में ही मिलेगा अगर सेकेंड गर्ल चाइल्ड जो है होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कौन-कौन लोग अप्लाई कर सकता है उसके बारे में भी यहाँ पर पूरा का पूरा बताया गया है, पूरा आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, समझ गए। तो इस योजना के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा, ठीक है। तो अब चलिए हम वापस से फॉर्म भर लेते हैं। तो फॉर्म भरने के लिए यहाँ पर सबसे पहले आपको सिलेक्ट करना है, तो हम फर्स्ट चाइल्ड के लिए जो है अप्लाई कर रहे हैं, तो ऐसे में फर्स्ट चाइल्ड को रहने देते हैं। अब यहाँ पर नंबर ऑफ लिविंग चिल्ड्रेन, तो यहाँ पर आपको जो है जीरो सेलेक्ट करना है, क्योंकि अभी तो कोई बच्चा है नहीं, क्योंकि पहले बच्चे के लिए हम अप्लाई कर रहे हैं। यहाँ पर आपको बताना है बेनिफिशरी के पास आधार कार्ड है, है तो यस करेंगे, अगर नहीं है तो आप नो करेंगे, लेकिन आधार कार्ड जरूरी है, ठीक है, तो यस आपको करना है। उसके बाद चेक बॉक्स के ऊपर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, जिसके बाद बस नीचे आना है, यहाँ पर फुल नेम एंटर करना है, जो नेम आधार कार्ड पर दिया है वही नेम दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप करना है, समझ गए। उसके बाद जो आधार कार्ड नंबर है उसे यहाँ पर आप टाइप करेंगे। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है कैलेंडर में से। यहाँ पर जो एज है ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा। अब यहाँ पर कैटेगरी आपको सेलेक्ट करना है, एस सी एस टी जो भी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। मोबाइल नंबर आपका यहाँ पर आ जाएगा। अगर ये मोबाइल नंबर दोस्तों किसका है ये आपको बताना है। अगर आपका खुद का है तो सेल्फ सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो हमने सेल्फ सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद एलिजिबिलिटी प्रूफ यहाँ पर मांगा जाता है, तो यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट देना है, तो डॉक्यूमेंट की जो लिस्ट है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आपके पास ई श्रम कार्ड, मनरेगा जॉब कार्ड, ये सब डॉक्यूमेंट है तो आसानी से आपको लाभ मिल जाएगा। तो हम यहाँ पर जो है ई श्रम कार्ड को सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद ई श्रम कार्ड नंबर आपको यहाँ पर टाइप कर देना है और यहाँ पर आपको अपना ई श्रम कार्ड जो है अपलोड कर लेना है, समझ गए। तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट एक ही आपको देना है। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स आपसे पूछे जाते हैं, जिसमें जो मेन डेट्स है वो आपको एमसीपी कार्ड में मिलता है। तो ये दोस्तों आंगनवाड़ी की तरफ से जो कार्ड है ये बनाया जाता है, जब भी कोई महिला गर्भवती होती है तो जो है उनकी तरफ से ये कार्ड बनाकर दिया जाता है, उसमें सारा का सारा डिटेल होता है। तो जो एमसीपी कार्ड रजिस्ट्रेशन नंबर है सबसे पहले उसे आपको यहाँ पर डालना होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको डेट सेलेक्ट करना पड़ेगा। ये सभी डेट दोस्तों एमसीपी कार्ड में होता है, तो वहाँ से दोस्तों आप पूरा का पूरा जो डेट है इसे देख करके आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे, समझ गए। उसके बाद नीचे आपको आना है। अब यहाँ पर दोस्तों ये सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम फर्स्ट चाइल्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो अभी जो है ये सब आपको सेलेक्ट नहीं करना है। अगर जन्म हो गया रहेगा तो आप वन सेलेक्ट करेंगे ऊपर, तो यहाँ पर आपको जो है सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। ये डेट ऑफ बर्थ भी अभी नहीं, क्योंकि बच्चे का अभी जन्म हुआ नहीं है, तो ऐसे में यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये ऐसे ही आप छोड़ देंगे।
उसके बाद आता है प्रेजेंट एड्रेस, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब प्रेजेंट एड्रेस में दोस्तों आपको ये बताना है एरिया रूरल है या फिर अर्बन, ये तो हमने स्टार्टिंग में सेलेक्ट कर लिया तो इसे चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना फुल एड्रेस टाइप कर देना है जो आपका एड्रेस है, और ये सब बाकी जो हमने स्टार्टिंग में रजिस्ट्रेशन करते समय सेलेक्ट किया था वही दोस्तों यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर बस आपको अपना जो पिन कोड है वो आपको टाइप कर देना है। पिन कोड टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको आंगनवाड़ी को सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका आंगनवाड़ी है। उसके बाद बस आपको यहाँ पर सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ से सबमिट करते हैं, इस योजना में जैसे बताया गया है उसी हिसाब से जो है बैंक खाता में पैसे मिल जाते हैं। अब जो आधार कार्ड से बैंक खाता लिंक होता है उसी में दोस्तों डायरेक्टली पैसे आते हैं, बैंक डिटेल देने की जरूरत नहीं पड़ती, समझ गए। तो इसी प्रकार से दोस्तों आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। अगर आपकी जान पहचान में कोई महिला है या फिर आपके घर में कोई ऐसी महिला है तो ऐसे में आप उनका जो है अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक और शेयर कर देना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।